हेलो फ्रेंड्स, Christmas की शुरुआत हो चुकी है। अभी सभी बेकरी वाले होम बेकर अपने बिजनेस के लिए नए नए प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो चलिए आज इसी सीरीज़ में, ये हमारी पहली सीरीज़ है जिसमें हम स्पेशल chocolate बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक स्लैब मिल्क कंपाउंड ले लिया है, जिसको मैंने डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर रही हूँ। और ये मैंने brownie बना के रखी है, वॉलनट brownie. Brownie कैसे बनानी है इसकी recipe मैं आपसे पहले शेयर कर चुकी हूँ। मैंने गरम गरम brownie को ही मैश करके इन क्यूब्स में सेट कर लिया था मोल्ड में डाल के, क्योंकि brownie क्रैकी होती है तो बिखर जाती है, तो ये chocolate में डालने पे बिखरे नहीं, इसके लिए मैंने इसको पहले से ही गरम गरम brownie को ही मैश करके ऐसे सेट कर दिया। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से शेप में सेट हुई है ये। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ उसके लिए बेल आइकन को क्लिक कर लें। और recipe पसंद आए तो इसे लाइक भी करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अभी ये देखिए हमारी chocolate मेल्ट हो गई है। इसमें आप ज़रा सा कॉफ़ी पाउडर डाल लें जिससे इसका टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा। जैसे मैंने इसमें वन एट्थ टी स्पून जितना कॉफ़ी पाउडर डाला है, इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर, और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और पहले हम इसको रूम टेम्परेचर पे लाएंगे chocolate को, ताकि इसकी शाइन बरकरार रहे। अब मैंने इसमें brownie को डिप किया है और अभी इस चम्मच से निकालना मुश्किल होगा तो मैं फोक लेके आती हूँ। और अभी ठंडी का मौसम है तो इस काम को आप जल्दी जल्दी करें। अगर chocolate सेट हो जाती है तो आप इसे वापस मेल्ट कर लें, गर्म पानी पास में ही रखें। अब इनकी शाइन बरकरार रहे इसके लिए आप इसको रूम टेम्परेचर पे ही सेट करें। chocolate से डिप करके हम इसे बटर पेपर पे रखते जाएंगे और मैं इसको कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे ही सेट करूँगी, मैं इसको फ्रिज में नहीं रखूँगी। और इसे फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, ये आसानी से रूम टेम्परेचर पे सेट हो जाएगी। तो ऐसे ही सारी तैयार कर लेंगे। और इन्हें पैक करने के लिए जब ये सेट हो जाए तो आप इन्हें इंडिविजुअली क्लिंग रैप कीजिए, और नहीं करना चाहते हैं तो भी आप इन्हें chocolate बॉक्स आता है ना, बस उसमें एक एक क्यूब उसमें रख लें आप। अगर इसको पैक कर लेंगे आप क्लिंग रैप से तो ये और अच्छी लगेगी और सेफ भी रहेगी। और इसकी सेल्फ लाइफ रूम टेम्परेचर पे आप इसको चार से पाँच दिन तक एंजॉय कर सकते हैं और फ्रिज में रख के आप इसे बराबर पंद्रह से बीस दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए ये सारी तैयार कर लिए मैंने। अभी इसको रूम टेम्परेचर पे रखेंगे सेट होने के लिए। और जो इसके एक्स्ट्रा पार्ट्स होंगे ना, इस इनको आप तेज धार वाले चाकू से कट कर लें और इन्हें एक प्रॉपर शेप दे दें। तो ये हमारी centre fill walnut brownie chocolate तैयार हो जाएगी। और प्राइसिंग आप इसकी brownie की प्राइसिंग मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको, पंद्रह सौ रुपये, एक हज़ार पाँच सौ, one thousand five hundred rupees पर के जी brownie रहती है। तो उस हिसाब से आप इसकी कॉस्ट निकाल लें।
ये देखिए, मैं आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। अभी रूम टेम्परेचर पे सेट की है हमने, फिर भी बहुत अच्छे से सेट हुई है। और ये देखिए, कट भी बड़े आराम से हो रही है और लुक आप देख सकते हैं। तो आप भी इस Christmas newyear पे अपने मेन्यू में ये chocolate brownie ऐड कीजिए और आप चाहें तो इसे ऐसे प्लास्टिक बॉक्स में भी पैक करके देख सकते हैं, इंडिविजुअली रैप करके, और चाहें तो chocolate बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये आपके प्राइसिंग पे डिपेंड करता है, आप चीप प्राइसिंग रखना चाहते हैं या हाई प्राइसिंग रखना चाहते हैं। तो अगर आप ऑर्डर देना चाहते हैं, आप जोधपुर से हैं प्रॉपर या फिर कहीं से भी हो, आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे जाइए और वहाँ आपको मेरे सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे, तो आप वहाँ मुझे डीएम करके ऑर्डर दे सकते हैं। तो आप भी इसे अपने मेन्यू में ऐड कीजिए और अपने बिजनेस को प्रमोट कीजिए। बस कमेंट करके बताना ना भूलें recipe आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।